नानी का घर हम सभी को याद आता है। बचपन में कितनी सारी मेमोरीज होती है नानी के घर पर। तो आज मैं मिठाइयाँ ले रही हूँ अपनी नानी के लिए। नमिता आंटी तो आप सभी को याद होगी, जिनकी मैंने एक वीडियो डाली थी यूएस वाली आंटी। उन्हीं की मम्मी से आज हम लोग मिलने जा रहे हैं, जिनके लिए मैंने ली है मिठाइयाँ। और ये देखो हम लोग पहुंच भी गए, लेकिन हम लोग थोड़ा सा भटक गए थे रास्ते में। समझ नहीं आ रहा था राइट जाना है या लेफ्ट जाना है। बस एक दीदी बता रही थी कि आपको एक जूस शॉप के पास आना है, लेकिन वो जूस शॉप मिल ही नहीं रही थी। फाइनली वो बाहर तक आई हमें स्पेशली लेने के लिए। बहुत अच्छा गेस्चर था ये उनका, हमें लेने आए और प्यारा सा एक डॉगी भी हमें दिखा वहीं पर, हमारे पीछे पीछे आ रहा था। मन कर रहा था उसको भी घर लेके जाएं। और देखो कितने काइंड लोग हैं, कुत्तों को कपड़े भी पहना रखे हैं। जो एक कुत्ता नहीं दिखा था कपड़े पहनता हुआ, इसका मतलब है उसने खुद ही नहीं पहने होंगे, क्योंकि क्योंकि हमारी साइड में भी ऐसे डॉग्स हैं, कुछ कपड़े पहनते हैं और कुछ नहीं पहनते। फिर हम लोग चले गए घर के अंदर और देखो हमें कौन दिखा, एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची जो कि बहुत प्यार करती है। एंड फाइनली हमारी नानी माँ जो कि हमें दिख गई। नानी माँ से ना एक लगाव ही अलग होता है, इतना अच्छा लगा ना देख के कि पूछो मत। हमारे टीका लगाया गया और हमें मीठा भी खिलाया गया। उसके बाद बोला गया मुझे कि राइट आना है, फिर मेरे भी टीका लगा। देखो हमारी नानी कितनी प्यारी लग रही है, कितनी एक्टिव है वो इस एज में भी। उनकी 80 प्लस तो एज होगी ही, लेकिन वो इतनी एक्टिव है कि पूछो मत। और यहाँ पर दो छोटी छोटी बच्चे, इन दोनों दीदियों की बेटी, वो भी हमें मिली। बहुत ही प्यार करते हैं ये लोग हमसे सब, जो कि इतनी दूर से हमसे मिलने के लिए आए। और आप हमारी नानी को देख ही सकते हो कि कितना खुश है वो हमसे मिलकर, हमें देखकर। हमें भी बहुत खुशी हुई, अपने ग्रैंड पेरेंट्स की याद आ गई उनको देखकर। उसके बाद काफ़ी सारा मीठा था यहाँ पर खाने को, हमने खूब सारा खाया। और इस छोटी सी बच्ची का डांस देखा जो कि पहाड़ी गाने पे डांस कर रही थी। उसके बाद हम लोगों ने फिर खाना स्टार्ट किया और खाना रुक ही नहीं रहा था यहाँ पर। और वो कब lakhan की गोद में जाके बैठ गई हमें समझ ही नहीं आया। फिर डांस करना उसने स्टार्ट कर दिया क्योंकि lakhan ने डांस ठीक से देखा नहीं था। यहाँ पर मैं सबकी प्लेट्स लगा रही थी, गाजर का हलवा, समोसा और ढोकला, क्योंकि बहुत सारी तैयारी की हुई थी। नानी ने बिल्कुल खाने से मना कर दिया था क्योंकि नानी को ये सब डाइजेस्ट नहीं होता, बिल्कुल नानी मेरी तरह ही है। और देखो छोटी बच्ची हनुमान चालीसा भी सुना रही थी, ये सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा। उसके बाद हमारी परफेक्ट family फ़ोटो क्लिक की गई और फिर हमने नानी जी के साथ भी फ़ोटोज़ क्लिक कराई। सच में ये दिन इस मंथ का सबसे बेस्ट दिन था जिस दिन हम नानी से मिले। हर किसी की लाइफ में उतार चढ़ाव होते हैं, बस आपको शांत रहना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए और अच्छे लोगों से मिलते रहना चाहिए, तो आपका दिन और अच्छा जाएगा। ऊपर गए जो कि नानी के रेंट पर रहती हैं दीक्षा जी, उन्होंने हम दोनों को ही बहुत ही प्यारी प्यारी सी ड्रेसेस दी। अब टाइम था बाय बाय नानी को करने का, जिसके लिए हम बहुत ज़्यादा सैड हो गए थे। और नानी ने हमें थमा दिया लिफाफा, जो हमने बहुत मना भी किया था, लेकिन नानी जी का बोलना था कि पहली बार घर आते हो तो ऐसे खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। तो नानी ने दिया हमें बहुत सारा आशीर्वाद, बहुत सारी ब्लेसिंग्स, और नानी ने हमें प्रॉमिस किया है कि वो भी हमारे घर में बहुत जल्दी आएंगी। अब आप मुझे COMMENTS बताना आप कहाँ कहाँ से ये वीडियोस देख रहे हो, यूएस से, इंडिया से या फिर कनाडा से। और भी बहुत सारी जगह हैं यार, जहाँ जहाँ से भी ये वीडियो देखी जा रही है COMMENTS में जल्दी से बता दो। मेरी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड COMMENTS कर देना। Bye bye, love you all.